हेलो दोस्तों, स्वागत है आज की एक नई वीडियो में। दोस्तों चलिए दोस्तों, हम प्री बोर्ड परीक्षा 2022 का PNO का question paper दिखाते हैं कक्षा 10 विषय हिंदी का, ठीक है। चलिए देखते हैं पूरा वीडियो ध्यान से, एक एक क्वेश्चन को अच्छे से देखिएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट question paper है। हो सकता है कि आपके प्री बोर्ड एग्जाम में यही question paper आ जाए, ठीक है। यहाँ पर देखो पूर्णांक 70 का दिया गया है, समय 3 घंटे 15 मिनट का दिया गया है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं, एक एक क्वेश्चन को अच्छे से पढ़िएगा। यहाँ पर देखो विषय हिंदी का है, खंड का यहाँ से स्टार्ट होता है, 20 अंक के एमसीक्यू क्वेश्चन, ठीक है। यहाँ पर देखो पहला क्वेश्चन, नासिकेतोपाख्यान के लेखक हैं। बहुत ज़्यादा इजी क्वेश्चन है, इसे तो सब लोग जानते होंगे। इसमें का जो राइट आंसर है वो सदल मिश्रा है दोस्तों। चार ऑप्शन में से सही ऑप्शन इसका सदल मिश्रा है, इसे तो लगभग सभी लोग जानते हैं, बहुत ईजी क्वेश्चन है, ठीक है। अब देखते हैं दूसरा क्वेश्चन क्या है। सरस्वती पत्रिका का प्रकाशन काल है, पहला 1870, दूसरा 1880, तीसरा 1900, चौथा 1868। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों 1900 ईस्वी, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन देखो, बेईमानी की परत किस विधा की रचना है? अ नंबर नाटक, ब नंबर कहानी, स नंबर उपन्यास, द नंबर निबंध। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों निबंध, निबंध इसका सही आंसर है। अब देखो यहाँ पर चौथा क्वेश्चन क्या दिया गया है, विषय और शैली की दृष्टि से निबंध के कितने भेद हैं? अ नंबर चार, ब नंबर पाँच, स नंबर तीन, द नंबर दो। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों चार, ठीक है। ये चार प्रकार के होते हैं निबंध। अब देखो पांचवा, नमक का दरोगा के कहानीकार कौन है? आ नंबर जैनेन्द्र कुमार, ब नंबर जयशंकर प्रसाद, स नंबर मुंशी प्रेमचंद, द नंबर महादेवी वर्मा। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों मुंशी प्रेमचंद। आप देखते हैं पांचवा क्वेश्चन, एकांकी विधा पर आधारित है। अ नंबर ठलुआ क्लब, ब नंबर लहरों के राजहंस, स नंबर शकुंतला, द नंबर रेशमी टाई। तो इसका राइट आंसर दोस्तों रेशमी टाई, ठीक है। अब देखते हैं सातवां क्वेश्चन। सातवां क्वेश्चन है, अतीत के चलचित्र के लेखक का नाम है। अ नंबर महादेवी वर्मा, ब नंबर जयशंकर प्रसाद, स नंबर उपेंद्र नाथ अश्क, द नंबर प्रेमचंद। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों अतीत के चलचित्र के जो है वो महादेवी वर्मा है, ठीक है। अब यहाँ पर देखो आठवां क्वेश्चन क्या है, इंदु पत्रिका का प्रकाशन किसने किया? अ नंबर जयशंकर प्रसाद, ब नंबर महादेवी वर्मा, स नंबर प्रेमचंद, द नंबर रामकुमार वर्मा। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों महादेवी वर्मा, ठीक है। अब देखते हैं नौवां क्वेश्चन। नौवां क्वेश्चन है, किस रस को रसराज कहा जाता है? अ नंबर हास्य, ब नंबर वीर, स नंबर श्रृंगार, द नंबर शांत। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों श्रृंगार रस को ही रसराज कहा जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ठीक है। अब देखो दसवां क्वेश्चन, चलो मनु आंगन कठी ताते रो ताते राते पाए, पंक्ति में कौन सा अलंकार है? यहाँ पर देखें तो मनु मानो जनु जानो शब्द का यूज हुआ है, तो उत्प्रेक्षा अलंकार यहाँ पर आ जाएगा। देखते हैं ग्यारहवां क्वेश्चन, चार चरणों में समान मात्राओं वाले छंद को क्या कहते हैं? ठीक है, तो इसका राइट आंसर है दोस्तों स नंबर अर्धसममात्रिक छंद इसको कहते हैं, ठीक है। बारहवां क्वेश्चन देखो क्या कहता है, उत्कर्ष शब्द में उपसर्ग क्या है? उत्कर्ष शब्द में उपसर्ग क्या है, इसको ध्यान से देखिएगा। यहाँ पर उत जो है ये इसका राइट आंसर हुआ। अब देखते हैं तेरहवां क्वेश्चन, सनसनाहट में कौन सा प्रत्यय है? सनसनाहट, सनसनाहट, तो इसमें आप लोग समझ सकते हैं आहट है, ठीक है। द नंबर इसका राइट आंसर है। आप देखते हैं चौदहवां, चौपाया में समास कौन सा है? चौपाया में कौन सा समास है? यहाँ पर देखो चौ लगा हुआ है शुरू में, यानी संख्यावाची पद है, तो दिग्व इसका राइट आंसर हो जाएगा। पंद्रहवां देखो क्या है, प्रस्तर का तद्भव शब्द है पाथर, पत्थर, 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 ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों? पत्थर, ठीक है, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब चलते हैं यहाँ पर सोलहवां क्वेश्चन क्या है, दिवस का पर्यायवाची है वासर, गिरी, दीवा, और द नंबर है आ और सा दोनों, तो इसका राइट आंसर क्या है? दिवा दिवस दिन या वासर, तो इसका राइट आंसर ये वाला हो जाएगा आ और सा दोनों, ठीक है। अब देखो सत्रहवां क्वेश्चन क्या है, यद्यपि का संधि विच्छेद क्या है? यदि प्लस अपि, ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या है? अ नंबर इसका राइट आंसर है। अठारहवां देखो क्या दिया गया है, फल शब्द का पंचमी विभक्ति का एक वचन रूप क्या है? यहाँ पर देखो एकदम ईजी क्वेश्चन है, इसका क्या है? फलात होता है, ठीक है। अब देखो उन्नीसवां क्वेश्चन का मधु शब्द का द्वितीय, मधु शब्द का द्वितीय विभक्ति का बहुवचन रूप क्या है? तो इसका राइट आंसर है दोस्तों मधुनी, ठीक है। आप लोग इनको पढ़िए, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसी तरीके से आपके बोर्ड एग्जाम में पूछा जाएगा। विश्व देखो पठ धातु का लिट लकार प्रथम पुरुष द्विवचन का रूप क्या है? तो पठिष्यता इसका सही आंसर है, ठीक है दोस्तों। अब यहाँ से आपका खंड खा स्टार्ट होता है, तो एक एक क्वेश्चन को ध्यान से देखना, यहाँ से खंड खा आपका स्टार्ट होगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट पोर्शन, ठीक है। देखो निम्नलिखित गद्यांशों में से किसी एक के नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर देना है। छह अंक का क्वेश्चन है। पहले पहाड़ काटकर उसे खोखला कर दिया गया, फिर उसमें सुंदर भवन बना लिए गए जहाँ खंभों पर उमरी मूर्तें बिहस उठी, ठीक है। भीतर की समूची दीवारें और छतें रगड़कर चिकनी कर ली गई और तब उनकी जमीन पर चित्रों की एक दुनिया ही बसा दी गई। पहले प्लास्टर लगाकर आचार्यों ने उन पर लहराती रेखाओं में चित्रों की काया सिरज दी, फिर उनके चेले कलावंतों ने उनमें रंग भरकर प्राण फूंक दिए, फिर तो दीवारें उमंग उठी, पहाड़े पुलकित हो गए, ठीक है। अब यहाँ पे देखो अ नंबर उपर्युक्त गद्यांश का संदर्भ लिखो, ब नंबर रेखांकित अंश की व्याख्या करो, स नंबर पहाड़ों को जीवन कैसे बनाया गया है गद्यांश के आधार पर आपको स्पष्ट करना है, ठीक है। अब यहाँ पर आपके सामने अथवा में दूसरा गद्यांश दिया गया है, इसको ध्यान से पढ़िएगा। देखिए हम लोग ऐसे समय में समाज में प्रवेश करके अपना कार्य आरंभ करते हैं जबकि हमारा चित्त कोमल और हर तरह का संस्कार ग्रहण करने योग्य रहता है। हम लोग कच्ची मिट्टी की मूर्ति के समान रहते हैं जिसे जो जिस रूप का चाहे उस रूप का करे, चाहे राक्षस बनावे चाहे देवता। ऐसे लोगों का साथ करना हमारे लिए बुरा है जो हमसे अधिक दृढ़ संकल्प के हैं, क्योंकि हमें उनकी हर एक बात बिना विरोध के मान लेनी पड़ती है। पर ऐसे लोगों का साथ करना और भी बुरा है जो हमारी ही बात को ऊपर रखते हैं, क्योंकि ऐसी दशा में हमारे ऊपर ना तो कोई दबाव रहता है और ना हमारे लिए कोई सहारा रहता है, ठीक है। अ नंबर क्या दिया गया है, उपर्युक्त गद्यांश का संदर्भ लिखो। ब नंबर दिया गद्यांश के रेखांकित अंश की व्याख्या करो। स नंबर लेखक के अनुसार हमें किन लोगों की संगति नहीं करनी चाहिए, ये सब पैसेज में आपको मिल जाएगा। यहाँ पे देखो बाईसवां क्वेश्चन, निम्नलिखित पद्यांशों में से किसी एक पद्यांश के नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर देना है। छह अंक का क्वेश्चन है। देखो मैया हूँ न चरई गाय, सिगरे ग्वाल घिरावत मोसो मेरो पाए पिराए, ठीक है। जौ न पत्याही पूछ बल दाऊही अपनी सौह दिवाई, यह सुनि माई जसोदा ग्वालिन गारी दे त्रिसाई, मैं पठवती अपने लड़िका को आवे मन बहराई, सूर श्याम मेरो अति बालक मारत ताही रिंगाई। ये सूरदास का जो पद चैप्टर है उससे लिया गया है। यहाँ पे देखो प्रस्तुत पद्यांश में श्री कृष्ण माता यशोदा से किसकी शिकायत करते हैं, बलदाऊ की, ठीक है। वहाँ जो वहाँ के ग्वाल बाल थे उनकी शिकायत करते हैं, क्योंकि वही उनके साथ जो है ज़्यादा मजाक किया करते थे। प्रस्तुत पद्यांश में कौन सा रस है, सा नंबर देखो प्रस्तुत पद्यांश में कौन सा अलंकार है, ठीक है। ये आप लोग इसे पढ़ेंगे तो आपको पता चल जाएगा। यहाँ पर देखो खा नंबर क्या दिया गया है, पूर्ते निकसी रघुवीर वधु धरि धीर दये मग में डगद्वय झलकी भरी भाल कनी जलकी पुट सूख गए मधुरा करवै फिर बूझत हैं चलनो अब केतिक पर्णकुटी करिहों कि तुम्हें तियकी लखिया तुरता पियकी अथिया अखियाँ अति चारु चली जल चय। ये वन पथ पर शीर्षक का लिया गया है, तुलसीदास जी द्वारा रचित, ठीक है। प्रस्तुत पद्यांश में तुलसीदास ने किस विषय का वर्णन किया है? फिर बूझत हैं चलनो अब केतिक पर्णकुटी करिहों की तो है। पंक्ति का आशय आपको स्पष्ट करना है। सा नंबर देखो, प्रस्तुत पद्यांश में कौन सा अलंकार है, ठीक है। तेईसवें क्वेश्चन पर निम्नलिखित संस्कृत गद्यांशों में से किसी एक का ससंदर्भ हिंदी में अनुवाद करना है, ठीक है। अब देखो अ नंबर क्या दिया गया है, विश्वस्य सृष्टा ईश्वर एक इव इति भारतीय संस्कृते मूलम विभिन्न मतावलंबिनः विविधय नामानि एकम एव ईश्वरं भजन्ते। अग्नि इंद्रा कृष्ण करीम करीमा रामा रहीमा जिना बुद्धा ख्रिस्ता अल्लाह इत्यादीनि नामानि एकस्य एव परमात्मनः सन्ति। तम एव ईश्वरं जनाः गुरु इत्यपि मन्यते। अतः सर्वेषां मतानां समभावः सम्मानश्च अस्माकं संस्कृतेः संदेशः, ठीक है। चार अंक का ये क्वेश्चन है, या फिर दूसरा कर सकते हो। तस्य त्वं वार्ता श्रुत्वा स चतुरः ग्रामीणः अकथयत् भो वयम् अशिक्षिताः भवान् च शिक्षितः वयम् अल्पज्ञाः भवान् च बृहज्ञः इत्येव विज्ञाय अस्माभिः समयः कर्तव्यः। पर वयं परस्परं प्रहेलिकां पृच्छामः, यदि भवान् उत्तरं दातुं समर्थः न भविष्यति तदा भवान् दश रूप्यकाणि दास्यति, यदि वयम् उत्तरं दातुं समर्थाः न भविष्यामः तदा दश रूप्यकाणाम् अर्धं पञ्च रूप्यकाणां दास्यामि, ठीक है। यानी कि ये प्रबुद्धो ग्रामीणः चैप्टर से लिया गया है। अब देखो यहाँ पर खा नंबर में निम्नलिखित संस्कृत पद्यांशों में से किसी एक का ससंदर्भ ससंदर्भ हिंदी में अनुवाद करना है, ठीक है। चार अंक का ये भी है। धन्याम उत्तमम दाक्ष्यम धनाम उत्तमम श्रुतम लाभानाम श्रेयम आरोग्यम सुखानु तुष्टिरुत्तमा। अथवा में क्या दिया गया है, किंस्विद गुरुतरम भूमे किंस्विद उच्चतरम च खात किंस्विद शीघ्रतरम वातात् किंस्विद बहुतरम तड़ात्, ठीक है। यहाँ पर देखो चौबीसवां क्या दिया गया, स्वपठित खंड काव्य के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों में से किसी एक का उत्तर आपको देना है, ठीक है। पांच अंक का ये क्वेश्चन है। देखो मुक्तिदूत खंड काव्य का दिया हुआ है, ठीक है, ज्योति जवाहर का दिया हुआ है। आपके जिले में जो कुछ लगता हो उसका आप कर लीजिएगा। अग्रपूजा का दिया गया है, मेवाड़ मुकुट का दिया गया है, इन सब पर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना दिया है। एक वीडियो में पूरा खंड काव्य खत्म, ठीक है। चैनल पर वीडियो अपलोड है, प्लेलिस्ट बनी हुई है खंड काव्य कक्षा 10, जा करके पढ़ लीजिए, ठीक है। सब पर बना हुआ है। जय सुभाष का मातृभूमि के लिए, कर्ण का कर्मवीर भरत का भी बना हुआ है, ठीक है, तुमुल का भी बना हुआ है, तो आप लोग जा करके पढ़ लीजिएगा। अब यहाँ पे देखो पच्चीसवां क्वेश्चन, निम्नलिखित लेखकों में से किसी एक लेखक का जीवन परिचय दीजिए एवं उनकी एक रचना का नाम लिखना है, चार अंक का, ठीक है। अब देखो किसी एक का जीवन परिचय लिखना है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, भगवत शरण उपाध्याय, जयशंकर प्रसाद, तीन में से किसी एक का। ख नंबर में निम्नलिखित कवियों में से किसी एक कवि का जीवन परिचय दीजिए तथा उनकी एक रचना का नाम लिखिए, बिहारी लाल रसखान, महादेवी वर्मा, तीन में से किसी एक का, ठीक है। चार अंक का question paper है ये। देखो छब्बीसवां, अपनी पाठ्य पुस्तक से कंठस्थ किया हुआ कोई एक श्लोक लिखिए जो इस प्रश्न पत्र में ना आया हो, दो अंक का क्वेश्चन है।
सत्ताईसवां देखो, निम्नलिखित प्रश्नों में से किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर संस्कृत में दीजिए, चार अंक का है। अमृतम केन जयेत, भारतीय संस्कृति का संगम स्थली, ग्रामीणान का उपहासत, आरुणि श्वेत केतुम किम अकथयत, ठीक है। अट्ठाईसवां देखो, रोला अथवा सोरठा छंद की परिभाषा उदाहरण सहित लिखिए, दो अंक का है। उसके बाद देखो, निम्नलिखित में से किन्हीं दो के संस्कृत में अनुवाद कीजिए, ठीक है। दो लड़के पढ़ रहे हैं, घर के चारों ओर पेड़ है, सभी सुखी हों, सदाचार की रक्षा करनी चाहिए, गंगा हिमालय से निकलती है, ठीक है। तीसवा क्वेश्चन देखो जो कि लास्ट है, निम्नलिखित में से किसी एक विषय पर आपको निबंध लिखना है। पुस्तकालय का महत्व, शिक्षा और खेलकूद, बेरोजगारी की समस्या और समाधान, स्वच्छ भारत एक एक कदम, स्वच्छ भारत का एक कदम स्वच्छता की ओर, ठीक है। इन सब पर ऑलरेडी मैंने कई निबंध बनाए हुए हैं। चैनल पर एक प्लेलिस्ट है जिसका नाम है वो निबंध माला, ठीक है, जा करके आप लोग देख लीजिएगा। ऑलरेडी एकदम इजी इजी निबंध बताए हुए हैं। अगर पेपर की पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए। मिलेंगे आपके साथ नए वीडियो में नेक्स्ट पेपर के।